नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज के वीडियो मेष राशि वाले जातकों के लिए बहुत खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के दिन का क्या रहने वाले आपका भाग्यशाली रंग और क्या रहेंगे आपका भाग्यशाली अंक और आज का दिनचर्या कैसे रहने वाली है और आज के दिन आपको कैसे कार्य करना है और आज के दिन आप सभी को किन किन चीज़ों से आपको लाभ मिलने वाली है और किन किन चीज़ों से आपको सावधान रहना है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें कि ताकि रोजाना राशिफल आपको समय समय पर मिल सके। दोस्त से मिली खास तारीफ खुशी और जरिया बनेंगी। ऐसा इसलिए कि क्योंकि आपने अपनी ज़िंदगी को पेड़ की तरह भी बना लिए हैं तो खुद तपती धूप में भी खड़ा होकर और उसे सहकर भी राहगीरों से भी छाव देते हैं। धन और का भी आगमन आज आपको कई आर्थिक परेशानियों से भी दूर कर सकते हैं। उन लोगों के साथ में कुछ समय बिताएं जो आपको चाहते हैं और आपका ख्याल रखते हैं। आज के दिन किसी के साथ साथ में छेड़खानी करने से बचें। अपनी पेशेवर क्षमताओं को बढ़ाकर आप करियर में नए दरवाजे भी खोल सकते हैं। अपने क्षेत्रों में आपको अपार सफलताएं मिलने की संभावना भी है। अपनी सभी क्षमताओं को निखार कर औरों से भी बेहतर बनाने की कोशिश करें। आज घर के लोगों के साथ में बातचीत करते दौरान आपके मुंह में कोई ऐसी बात निकल सकती है जिससे घर के लोग नाराज भी हो सकते हैं। इसके बाद में घर के लोगों के मानने के लिए आपकी काफ़ी समय जा सकते हैं। जीवन साथी के कारण कुछ भी नुकसान भी होने की भी संभावनाएं रहने वाली हैं। और आज आपके पारिवारिक व्यवस्था में संबंधित छोटे मोटे कार्यों में से आपका अधिकतम दिन व्यतीत हो जाएंगे और ऐसे करके आप अपने खुशी भी मिलने वाली हैं। आप धैर्य व विवेक से उपयोग करके और किसी भी समस्या को सुलझाने में सक्षम रहेंगे। आर्थिक पक्ष में पहले से अधिक दीर्घ शीघ्र स्थिति में से रहेंगे। क्रोधी स्वभाव पर नियंत्रण रखना आवश्यक है क्योंकि इस वजह से किसी संबंधी से तकरार भी हो सकते हैं। कोई भी अप्रिय समाचार मिलने से मन उदास रहेंगे। युवा वर्ग अपने किसी खास कार्य में व्यवधान आने से तनाव भी रहेंगे, इसलिए अपने आप को सकारात्मक बनाए रखना अति आवश्यकता होंगी। अपने व्यावसायिक संपन्न दायरे को भी और अधिक विस्तृत करने होंगे, इससे आपको लाभदायक अनुबंध भी हासिल कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में प्रतिदंडी की गतिविधियों पर पैनी नजर रखें। ऑफिस में कोई भी ऐसी गलती भी या चूक भी हो सकती है जिससे आपको अधिकारियों को भी डांट का सामना भी करना पड़ सकते हैं। घर परिवार में सुकून भरा माहौल भी रहने वाली है। पुराने मित्र मुलाकात प्रशंसा देंगी तथा पुराने यादें भी ताज़ा होंगी। गर्मी की वजह से गर्माहट और थकान भी रहने वाली है, इसलिए उचित आराम भी लेना आवश्यक होंगे। और आज आपका भाग्यशाली रंग रहने वाली हैं पीला और आज आपका भाग्यशाली अंक रहने वाले हैं एक, जो आज के दिन के लिए आपके लिए बहुत ही शुभ और बहुत ही लाभदायक रहने वाली हैं। विचार को किसी भी व्यक्ति के सामने प्रकट करने से पहले उस व्यक्ति को परखने की आवश्यकता है। आपके द्वारा बोली गई बातों को भी गलत तरीके से लिया जा सकते हैं। अभी के समय में कौन आपके साथ हैं और कौन आपके खिलाफ है, इस बात को जानने की कोशिश करें। काम से संबंधित प्रगति का आसानी से प्राप्त होंगी, खुद पर विश्वास रखने की भी कोशिश करें। रिलेशनशिप में अपेक्षाएं अनुसार बदलाव होंगे, फिलहाल व्यक्तिगत जीवन पर ध्यान दें। आराम के लिए और खान पान के लिए समय तय करने के लिए भी अपनी जीवन शैली में सुधारने की भी कोशिश करने की आवश्यकता होने वाली है। और आज कार्यालय सहायक के पद में कार्यरत लोगों के लिए भी अच्छा समय है। ऑफिस के साथियों का अच्छा सहयोग भी मिल सकते हैं। सामाजिक प्रतिष्ठा भी आज के नाम के लिए भी बढ़ सकते हैं। पीठ में थोड़ा कुछ दर्द की कमी भी आ सकती है। शनि देव को काले तिल के तेल का दीपक कर देने से पीठ के दर्द की सारी समस्याएं भी दूर होते हुए चले जाएंगे। और आज प्रिंटिंग मशीन रो वालों के लिए कारोबारी में अच्छा ऑर्डर भी प्राप्त कर सकते हैं। पशु चारे के व्यापार में लाभ भी दे सकते हैं। मित्रों के सहयोग भी काम भी बनता हुआ भी देखा जाएंगे। और आज के दिन मित्र आपके लिए भी चिंताओं में भी कमी भी आ सकती है। हनुमान जी को लौंग वाला पान चढ़ा देने से आज आपके सारी चिंताएं से दूर दूर होंगे। किसी बड़ी कार्य योजना में अंतिम रूप भी दे सकते हैं। विवाद के मामले में सुखद स्थिति भी रह सकते हैं। अपने आप को किए गए वादे को भी करने के लिए भी जी जान से भी लगे रहें। पाचन संबंधी समस्या भी रहने वाली हैं। गाय को भी गुड़ रोटी देने से पाचन संबंधी सारी समस्याएं भी दूर होंगी। खाद्य निरीक्षण के लिए भी आज पद के लिए परीक्षा में तैयारी कर रहे हैं तो बेरोजगार के लिए भी अधिक अनुकूलता भी रह सकती है। कार्य संबंधी पुराने अनुबंधों के लिए पूरे भी कर सकते हैं। निकट के परिजन का भी अच्छा सहयोग भी मिल सकते हैं। स्वास्थ्य की ओर से चिंताएं भी मुक्त में भी रह सकते हैं। गणेश भगवान को वरक चढ़ा देने से स्वास्थ्य की ओर से सारी चिंताएं भी मुक्ति मिलने वाली है। व्यावसायिक रूप से भ्रमण करने वालों के लिए भी अच्छा अवसर भी मिल सकते हैं। धन लाभ की सफलताएं भी मिल सकती हैं। प्रयासों में इच्छा अनुरूप में से परिणाम मिलते देखकर मन आपके लिए प्रशंसा भी रहने वाली है। खान पान में लापरवाही से बचने होंगे। गौशाला में जाके धनराशि भेंट कर दे तो खान पान से संबंधी सारी लापरवाहीपन की समस्याएं भी दूर होंगे। फैशन जगत में मॉडलों के लिए भी अच्छा कार्य प्रस्ताव भी मिल सकते हैं। किसी अकादमिक संस्था में से प्रवेश संस्था कार्य संबंधी मामलों में अनुकूलता भी रह सकती है। मित्रों के नया काम भी शुरू कर सकते हैं। पैरों में थोड़ा कुछ, नसों में थोड़ा कुछ सिंचाई भी होने वाली है। भैरव बाबा को मोटी बूंदी के लड्डू का भोग लगा दे तो नसों के साथ सिंचापन की समस्या भी दूर होंगी। निजी संबंधों में चल रहे कारोबार में खिंचातानी भी हो सकती है। बेरोजगार के लिए नौकरी और आज संबंधी विशेष कार्य भी सफलताएं का योग है। धार्मिक क्रियाकलापों में से भागीदारी कर सकते हैं। अनाज चिंताएं भी घेर में ले सकती है। सूर्य देव को अर्घ दे देने से और उसका जल आंखों पे लगा देने से अनाज चिंताएं की सारी समस्याएं भी दूर होंगी।
साझेदारी में चल रहे व्यवसाय में झटका भी दे सकते हैं। करियर संबंधी अपनी प्राथमिकताएं तय कीजिएगा। जीवन साथी के प्रति लापरवाही बिल्कुल भी ना बरतें। गर्दन में थोड़ा कुछ दर्द दुखी भी कर सकते हैं। शीघ्र कुंजी मां सरस्वती का भी पाठ कर दें तो गर्दन के सारे दुख कष्ट भी दूर होते हुए चले जाएंगे। महिलाएं राजनेताओं के लिए विपरीतता का सामना भी करना पड़ सकते हैं। किसी सक्षम में आध्यात्मिक व्यक्ति से मार्गदर्शन ले धार्मिक कार्यों में भी खर्च कर सकते हैं। एड़ी में थोड़ा कुछ सिंचाव भी रहने वाली है। सरस्वती देवी को काला का माला पहना देने से एड़ी के सारे सिंचावपन की समस्या भी आज के दिन आपके ऊपर से दूर होते हुए चले जाएंगे। mesh rashi वाले जातकों के लिए यह सही समय है जबकि आपको अपने व्यस्त दिनचर्या में समय निकालकर अपने आसपास की स्थितियों में अपनी स्थितियों को ध्यान से समझाना है। आप अपने विभिन्न कर्तव्यों को पूरा करने के लिए बहुत ही भागा दौड़ी करते रहे। अब आप अपनी क्षमता पर इन्हें पूरा भी कर चुके हैं। अब आराम से बैठकर अपने प्रयासों और मेहनत के भी आनंद उठाने का भी समय है। आज आपको आलस का भी महसूस होंगे, लेकिन यह बिल्कुल स्वाभाविक है क्योंकि आप पिछले कई दिनों से बहुत ही तेज गति का भी काम कर रहे हैं और आपको अपनी टांगों से थोड़ा सा बहुत ही खिंचाव का दर्द भी महसूस हो सकते हैं। यह सब अत्यधिक भागा दौड़ी की नतीजा है, इसलिए आज अपनी शक्ति में वापस पाने के लिए खूब आराम करने होंगे। अच्छा खाना खाने की भी आवश्यकता आज के दिन के लिए भी होने वाली है और किसी भी को भी आपको नीचा दिखाने की अनुमति नहीं है। यह समय आपकी कोशिश करते रहने का है। अगर आपको प्यार का भी चोट पहुंची है तो वो भी समझे कि वो आपके लिए भी क्या था और इन्हें अब आप भविष्य में के लिए भी देखने को समय है। ऐसा कोई सामाजिक दायित्व नहीं है और आप ऐसा चीज़ें भी और आज साथ रहे जो आपके ऊर्जा में साथ मेल नहीं खाती हैं। आपसे टकराव के कारण पीछे हटने से ही भलाई है। आपका शीघ्र ही आप।